वेलकम बैक एवरीवन. इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे Spectrum Foods के क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स नंबर के बारे में एंड बिजनेस पे भी नजर डालेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बिजनेस के बारे में। देखो, कंपनी का जो बिजनेस है वो है सॉल्ट का बिजनेस एंड सेकेंडली इनका जो कंपोनेंट ड्राइव होता है वो होता है यहाँ पे विंड मिल से। विंड मिल से जो ये एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं रेवेन्यू ड्राइव होता है, बट 75% ऑफ द रेवेन्यूज जो है वो इनका कोर बिजनेस जो कि सॉल्ट का बिजनेस है उसी से ड्राइव होता है। अब अगर हम लोग इनके अदर कंपोनेंट्स को समझे तो यहाँ पे स्पाइसेस का कंपोनेंट हो गया, इसके अलावा यहाँ पे एक ज्वार गम होती है उसका कंपोनेंट हो गया। तो ये कंपोनेंट्स है जिसके अंदर कंपनी डील करती है। सॉल्ट की बिजनेस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो वो एक ऐसा बिजनेस है जिसके अंदर बहुत ही बड़ी कंपनीज हमें देखने को मिलेंगी एंड काफी कंपनीज ने बहुत ज्यादा पैसा मार्केटिंग पे ऑलरेडी स्पेंड किया हुआ है एंड उनके पास में बहुत मेजर मार्केट शेयर भी है। जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं टाटा ग्रुप की तो टाटा सॉल्ट जो हो गई, इसके अलावा जो मल्टीपल सॉल्ट्स, दूसरी चीज इसके अंदर अनऑर्गेनाइज मार्केट में भी जो है बहुत ही मेजर प्लेयर्स बैठे हुए हैं। मतलब आपके आसपास में जो स्टोर होगा वो भी सॉल्ट बेचते होंगे किसी लोकल ब्रांड की। तो मुझे लगता है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो यहाँ पे आपको इस मार्केट को लेके समझना है। अगर हम लोग इस कंपनी के बारे में बात करते हैं तो इनका नेटवर्थ कंप्लीटली इरोड हो गया था क्योंकि इनके सेल्स जो है वो यहाँ पे बिल्कुल ही डाउनग्रेड पे चले गए थे, सेल्स खत्म होने लगे थे। बट अब कंपनी ने डिसाइड किया कि वो थोड़ा सा एफएमसीजी सेक्टर पे ज्यादा फोकस करेंगे एंड एफएमसीजी प्रोडक्ट्स को और ऐड करेंगे बिकॉज इनके पास में पाइपलाइन में स्पाइसेस जैसे प्रोडक्ट्स तो ऑलरेडी हैं ही। ब्रांड्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो सूर्या सॉल्ट जो है वो इनका एक डोमिनेटिंग ब्रांड है एंड इसके अलावा अदर ब्रांड्स भी हैं जो आपके स्क्रीन पर आ रहे होंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे क्यू थ्री रिजल्ट्स देखते हैं। 5.12 करोड़ का सेल्स हमें देखने को मिला। ये सर्टेनली दिसंबर 2022 के नंबर से ऊपर है जो कि एक अच्छा पॉइंट है। यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन हमें यहाँ पे कम होता हुआ नजर आया, बट यहाँ पे नेट प्रॉफिट जो है वो बढ़ता हुआ नजर आया। देखो, कमाल की बात यह है कि कंपनी ने डेढ़ करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट बना लिया पांच साढ़े पांच करोड़ की सेल्स करके। ये मुझे लगता है एक पोटेंशियल वाला पॉइंट है। देखो, इस क्वार्टर के अंदर जो इंटरेस्ट कॉस्ट है वो भी कंपैरेटिवली कम थी, ये भी एक रीजन है जिसकी वजह से थोड़ा सा यहाँ पे हमें नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आया। बट अगर आप जनरली इसके प्रॉफिट्स देखोगे तो वो थोड़े से ऑड नोट पे है, मतलब किसी किसी क्वार्टर के अंदर बहुत ज्यादा प्रॉफिट देखने को मिल जाता है एंड किसी किसी क्वार्टर के अंदर हमें नेगेटिव भी देखने को मिल रहा है मार्जिन। तो मुझे लगता है मैनेजमेंट को अपने बिजनेस पे और फोकस जो है यहाँ पे ऐड होगा एंड और प्रोडक्ट्स ऐड होंगे तो मुझे लगता है चीजें थोड़ी सी अलग होंगी एंड थोड़ी सी बेटर होंगी। देखो, एनुअल सेल्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो 2017 में साढ़े आठ नौ करोड़ के आसपास सेल्स है, 2023 में भी वही साढ़े नौ दस करोड़ के आसपास सेल्स है। तो आप ये देख सकते हो कि ग्रोथ कोई नहीं आई है एंड ये भी एक प्राइमरी रीजन है जिसकी वजह से इनकी नेटवर्थ जो है वो प्राइमरीली एरोड की हुई थी। तो वो इंपॉर्टेंट फैक्टर जो यहाँ पे आपको समझना है। एंड जब तक कंपनी वापस बिजनेस में नहीं आएगी एंड अपने बिजनेस को सॉलिड नहीं बनाएगी तब तक कंपनी आगे पैसा नहीं बना पाएगी। तो वो एक क्रिटिकल फैक्टर है जो यहाँ पे आपको देखना है। बट मार्जिन की बात करें तो मार्जिन अच्छा बना रही है कंपनी, वो एक बहुत अच्छा पॉइंट है। अगेन कंपटीशन एंड यहाँ पे जो लो वॉल्यूम ऑफ सेल्स है इसकी वजह से भी मार्जिन ज्यादा होता हुआ हमें नजर आ सकता है। कंपटीशन एक फैक्टर है जिसकी वजह से लोग फर्दर ग्रो नहीं कर पा रहे and low number of sales एक ऐसा रीजन है जिसकी वजह से लोग मार्जिन बना रहे हैं, तो ये फैक्टर आपको समझना जरूरी है। बट देखते हैं कंपनी किसी नए प्रोडक्ट लाइन को ऐड करती है या फिर किसी नए तरीके से यहाँ पे एक्सपेंशन करने की कोशिश करती है, जैसे कि मार्केटिंग पे और स्पेंड करना या फिर प्रोडक्ट्स को एक नए डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क तक पहुंचाना। तो देखते हैं आगे किस तरीके से मैनेजमेंट यहाँ पे डिसीजंस को लेते हैं। बट विद दैट सेड, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना अगर आपको पसंद आया तो, and I will see you guys in the next one.